Hello friends, welcome back in your favourite show Ayurvedic Health Samadhan. दोस्तों, आज पूरी दुनिया में एक बहुत हॉट कंटेंट है, बहुत हॉट टॉपिक है और वो है पोर्न या एडल्ट मूवी। एडल्ट मूवी ज़्यादातर जो युवा हैं वो इसके एक तरीके से एडिक्शन में होते हैं। अब एक सवाल ये उठता है कि एडल्ट मूवी हम में से जितने भी युवा हैं, मुझे लगता है कि शायद 80% का रेशियो आप लेकर के चलिए, 80% जो युवा हैं वो एडल्ट मूवी के एडिक्शन में पूरी तरीके से घिरे हुए हैं। कुछ तो ऐसे हैं जो जब तक एडल्ट नॉवल नहीं पढ़ लेते, एडल्ट कॉमिक नहीं पढ़ लेते, एडल्ट उपन्यास नहीं पढ़ लेते, एडल्ट पिक्चर नहीं देख लेते, एडल्ट क्लिप नहीं देख लेते, एडल्ट वीडियो क्लिप नहीं देख लेते, कुछ भी एडल्ट साइट पे वो डेली जा करके सर्च करते रहते हैं और इस तरीके से देखा जाए तो उन्हें एडिक्शन बुरी तरीके से लग जाता है एडल्ट मूवी का या पोर्न मूवीज़ का। अब इसके जो नेगेटिव इफेक्ट्स हैं वो आप सबको बहुत अच्छे से पता है और वो ये है कि क्या है ना कि बहुत बुरा असर पड़ता है हमारी अपनी ज़िंदगी में, खासकर लड़कों के साथ तो डाउनफॉल जैसी समस्या हो जाती है। वो 24 घंटा बस एडिक्शन अगर इस तरीके का हो गया तो वो 24 घंटा एक सेक्स के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा सोचने लगते हैं, गलत तरीके की बातें उनके दिमाग में आती है, उनका जो पूरा हेल्थ है वो काफ़ी कमज़ोर होने लगता है, उनका मन किसी भी काम में नहीं लगता, टाइम से ऑफिस नहीं जा सकते, घर पर जो फैमिली के लोग हैं उनको काफ़ी शिकायत होने लगती है कि आखिर हमारा लड़का कर क्या रहा है, जा कहाँ रहा है। आपको हम ये बताते हैं कि एक सर्वे के अनुसार करीबन 40 मिलियन लोग ऐसे हैं जो एडल्ट मूवी के एडिक्शन में हैं, यानी वो टोटल 40 मिलियन लोग इसके नशे के लत में हैं या इस नशे के आदी हो चुके हैं, जिसमें से करीबन 10%, जो 10% पुरुष हैं, वो 10% पुरुष इसमें रेगुलर ऐसे हैं जो ऑफिस में जाकर के इसको देखते हैं, ऑफिस में भी उनको टाइम मिल जाता है इसको देखने का, जिसमें से 13% महिलाएं ऐसी हैं। आप ये मान करके चलिए कि ये जो एडल्ट मूवी है आपको अच्छी लगती है या सबको अच्छी लगती है। देखिए, दुनिया में हर चीज़ एक लिमिट के हिसाब से है, तो एडल्ट मूवी देखिए, लेकिन इसका एकदम ऐसे एडिक्शन हो जाना कि आप अपनी लाइफ बर्बाद कर लो, अपना घर, अपना परिवार और अपना संसार बर्बाद कर लो, वो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि ये जो आपकी पोर्न मूवी है इसमें आप क्या करें ऐसा कि आपको इससे छुटकारा मिल सके। देखिए, क्या है ना कि आपके पास जो भी चीज़ें आती हैं आप पहले उसको इतना परमिट करते हो, अलाउड करते हो कि वो आपके पास आए। एक तो ये कि जो भी चीज़ आपको ऐसी लगती है कि नहीं यार इससे मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है और मैं कल को बहुत बड़े एडिक्शन में चला जाऊंगा, ये बिल्कुल वैसा नशा है दोस्तों जैसे एक शराब का नशा होता है। तो शराब का नशा इंसान को बर्बाद करता है और शराब तो बोतल में होती है, वो आपको बर्बाद कर सकती है, वो दिखती है, वहाँ पैसा दे करके खर्चा करते हो, यहाँ आप नेट पे खर्चा करते हो। इस तरीके से आपको पोर्न मूवी की कंटेंट से या एडल्ट मूवी की कंटेंट से बचना है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने मोबाइल से एक दूरी बना के चलनी है। मोबाइल बहुत अच्छी चीज़ है, हमें बहुत नॉलेज देती है और बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ भी मिलती है। आज तो मोबाइल के बिना किसी का काम ही नहीं चलता, लेकिन मोबाइल की वजह से हम परेशान हो जाएं, हमारी लाइफ परेशान हो जाए, वो तो अच्छी बात नहीं है ना दोस्तों। तो क्या करना है कि आपको मोबाइल से एक दूरी बना करके चलिए।
पहली चीज़। दूसरी चीज़, आपको क्या करना है कि जो भी आपके मोबाइल पे जैसे किसी भी प्रकार के पोर्न मूवी के जैसे सोर्स आते हैं, किसी प्रकार की कोई वीडियो क्लिप आती है, कहीं से किसी ने पूछ लिया कि क्या आप ये पसंद करते हैं, ये वीडियोस पसंद करते हैं, तो आप प्लीज़ उसे टोटल जो भी पोर्न साइट है उसे टोटल ब्लॉक कर दीजिए। आप उसे ब्लॉक कर देंगे तो आप खुद को एक खुशनुमा माहौल में पाएंगे। तीसरी चीज़, आप अपने घर परिवार में, आपके परिवार में पापा हैं, मम्मी हैं, भैया हैं, भाभी हैं, या जो भी आपके दोस्त हैं, इनके बीच घुलिए मिलिए बैठिए। इवन होता क्या है कि जब आप स्टार्टिंग में पोर्न मूवी के एडिक्शन में जाते हैं तो आप धीरे धीरे सबसे दूरियां बनाने लगते हैं, बिल्कुल अकेले रहने लगते हैं, अकेले में कॉमिक पढ़ने लगते हैं, अकेले में एडल्ट मूवी देखने लगते हैं। तो आप एक सामाजिक दायरे से दूर होने लगते हैं, आपकी अपनी एक अलग ही दुनिया चल रही होती है। लोग किसी बारे में बात कर रहे हैं, आपको कोई मतलब ही नहीं है, हाँ क्या है, अच्छा मैं तो जानता ही नहीं। आप सबसे दूर जा चुके हो तो आपको पहले वो दूरी घटानी पड़ेगी। तो आपको इसके लिए अपने मोबाइल को दूर रखना होगा, अपने लैपटॉप को दूर रखना होगा, और अगर कहीं से फिर से भी सोर्सेज आपको परेशान करते हैं तो आपको क्या करना है, पोर्न और एडल्ट साइट को टोटली ब्लॉक कर देना होगा। अपने आसपास के वातावरण में अपने दोस्तों और मित्रों के साथ, अपने परिवार के सगे संबंधियों के साथ घुलिए मिलिए, उनसे बातचीत कीजिए, उनके साथ एक खुशनुमा माहौल तैयार कीजिए। आप पाएंगे कि आप उस नशे से उबर रहे हैं, because ये बहुत ख़तरनाक नशा है दोस्तों। इस नशे के कारण कभी-कभी आपके करियर पे कोई बहुत बड़ी ऐसी मुश्किल आ सकती है कि आपने वो काम नहीं भी किया है फिर भी आपको उसके लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। आप खुद महसूस करेंगे कि ऑफिस में आपकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी डल जा रही है, आप कोई भी काम पूरी तरीके से नहीं कर पा रहे हो, बार बार आपकी याददाश्त खराब हो जाती है, आपको जाना कहीं होता है, आप पहुंच कहीं जाते हो। तो ये आपका एडिक्शन है जो आपको बर्बाद कर रहा है और आपको पता तक नहीं चल रहा है कि आप बर्बाद हो रहे हो। हमको इन तीन नियमों के साथ आगे बढ़ना है और धीरे धीरे अपने खान पान पे, जैसे हमें सुबह उठ के जल्दी दौड़ना है, खुली हवा में सांस लेना है, अच्छे अच्छे दोस्तों से मिलना है, बातें करनी है। आप एक काम और कर सकते हैं, आप गुनगुना करके पानी पी सकते हैं गरम गरम, और बिल्कुल जो सॉफ्ट म्यूज़िक होता है ना, सॉफ्ट म्यूज़िक सुन सकते हैं, वो भी आपको आपके माइंड को फ्रेश करने में थोड़ा सा मतलब आपको राहत देगा। क्या है ना कि आप एक नशे से बाहर निकलेंगे और एक नशे से बाहर निकलने के लिए आपके लिए दूसरा नशा बहुत ज़रूरी है। कहते हैं ना कि एक नशा ही नशे को काटता है, तो वो जो दूसरा नशा है वो आप म्यूज़िक को ले सकते हैं। आप म्यूज़िक सुनना शुरू कीजिए, अच्छे अच्छे म्यूज़िक सुनना शुरू कीजिए, अच्छे अच्छे सिंगर्स के वॉइस सुनना शुरू कीजिए, तो आप क्या है कि आप अपने आप को बाहर निकाल पाएंगे। देखिए, सामाजिक दायरे में हर चीज़ बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब आप सामाजिक दायरे से ऊपर उठ करके, देखिए आपका ऑफिस भी है, घर भी है, परिवार भी है, दोस्त भी हैं, जब आप सामाजिक दायरे से ऊपर उठ करके किसी काम को करने लगोगे ना, तो वहाँ पे ऐसा लगता है कि नहीं भाई ये तो बिल्कुल समाज से हट करके है। आप अपने आप को किसके बीच कैसा रखते हैं इसके लिए आप जिम्मेदार हैं। तो खुद को इस पोर्न या एडल्ट मूवी के नशे से दूर रखिए। लैपटॉप और मोबाइल इससे दूरी बनाकर रखें। यदि आप बहुत ज़रूरी काम कर रहे हैं तो आप इस तरीके की सारी साइट को ब्लॉक कर दें। अपने सगे संबंधी और रिश्तेदारों से घुले मिले, उनसे बातचीत करें। सुबह जल्दी उठ करके टहलने जाए, अच्छा अच्छा म्यूजिक सुने, और यदि फिर भी कोई चीज़ परेशान करती है तो बिल्कुल शांति में जा करके अपने आप से एक कमिटमेंट करें कि नहीं, ऐसा क्या है जो मैं नहीं कर सकता? आपको खुद से कमिटमेंट करना है कि नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता कि अरे मैं नहीं लड़ पा रहा हूँ। आप अपने आप से कमिटमेंट करेंगे ना तो दोस्तों इसमें कोई दो राय नहीं कि वो दिन बहुत जल्दी आएगा कि आप इस पोर्न मूवी के जो नशे हैं इससे आप बाहर आ सकेंगे। दोस्तों ये जो 40 मिलियन लोग पोर्न मूवी के एडिक्शन में हैं, हम चाहेंगे कि आप इसमें बिल्कुल ना रहे और धीरे धीरे अपने आप को इस नशे से बाहर की ओर कर सके। दोस्तों नमस्कार, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें ये ज़रूर बताइएगा कि आपको जो हमारी बातें हैं वो कितनी समझ में आई। हमें आपके विचार कमेंट सेक्शन में जानने हैं कि आपको हमारा ये वीडियो कितना पसंद आया। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।